नमस्कार स्वागत है आप सभी का इस खास प्रोग्राम में आपको याद होगा कि 22 जनवरी को श्री आयुध्याधाम में रामचंद्र की प्राणपरतिष्ठा के तुरंद बाद एक दिन बाद ही प्रधान मंत्री ने प्रधान मंत्री सूरियोदय योजना की घोशना की थी और उसके बाद पी-म सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना को अब काबिनेट ने मंजूरी दे दी है पुच्छत्र हजार करोड रूपे से ज्यादा इस योजना पर खर्च किया जाने है और योजना का आप कैसे लाव उठा सकते हैं कैसे सीधे तोर पर यह हमारे और आपके जीवन को तैयर किया अपने दर्शों के लिए इस योजना के बारे में आए आपको बताते हैं कि क्या कुछ बड़ी बात हैं इस योजना की और उसके बाद सीधे इस विशेश साक्षातगार पर अपस लोटेंगे अब हमारी सरकार एक और ऐसी योजना लेकर आई है जिससे आने वाले वर्षों में अनेक परिवारों की बचत और बड़ेगी हम बिजली का बील जीरो करने में जुटे हैं और बिजली से परिवारों को कमाई का भी इंतजाम कर रहे हैं PM सूर्य घर मुप्त बिजली योजना के माध्यम से हम देश के लोगों की बचत भी कराएंगे और कमाई भी कराएंगे इस योजना से जुडने वाले लोगों को 300 यूनिट तक मुप्त बिजली मिलेगी और बाकी बिजली सरकार खरीदेगी आपको पैसे देगी टिकाओ विकास के दिशा में और लोगों की भलाई के लिए PM सूर्य घर मुप्त बिजली योजना को कैमिनेट ने मनजूरी दे दी है इस नई स्कीम से एक करोड घरों को मुफ्त बिजली का फाइदा मिलेगा योजना पर सरकार 75,000 करोड रुपे से ज्यादा कार निभेश करेगी स्कीम के तहट सरकार लाभार्थियों के बैंक खातों में सीधे सबसीड़ी डालेगी साथ ही उन्हें रियायती दरों पर बैंक लोन का बंदोबस्त भी किया जाएगा एक नए पोर्टल पर योजना की सभी दरह की सुविधाओं को इंट्रिक्रेट किया जाएगा शेहरी स्थानी निकायों और पंचायतों को अपने क्षित्रों में रूफ टॉप सोलर सिस्टम को बढ़ावा देने के लिए प्रुट्साहित किया जाएगा स्कीम का उदेश आए बढ़ाना बिजली बिल कम करना और लोगों के लिए रोजगार के अफसर पैदा करना है रोजगार सुरिजन में भी इजाफा होगा प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने सोशल मीडिया प्लैटफॉर्म एक्सपर पोस्ट कर युवाओं से आगरह किया कि वे पी-म सूर्यगर.gov.in पर आवेदन करके पी-म सूर्यगर मुफ बजली योजना को मच्बूत करें एक फरवरी 2024 को अंतरिम बजट पेश करते हुए वित मंतरी नर्मला सीता रमण ने रूफ टॉप सोलर और मुफ बजली योजना को लाने का ऐलान करते हुए कहा था कि इस योजना के जरिये एक करोड घरों को हर महीने 300 यूनिट बजली मुफ दी जा सकेगी साथ ही इससे एक करोड परिवारों को योजना से सालाना 15 से 18,000 करोड रुपे की बचट होगी साथ ही वे सरपलस पावर बिजली वितरन कंपनियों को बेच सकेंगे एक बफिर से स्वागत है आप सभी का इस खास प्रोग्राम में और शुरुवात सर यहीं से करते हैं कि इस योजना के मूल में क्या है इसकी विशिस्ता क्या है और इसके केंदर में आपने किस चीज को रखा जब आप इस योजना की पूरी रोप रिखा कैबनेट में लेके जा रहे थे इस योजना का खासकी खासियत यह है कि हमने जो पावर थी रूफटॉप सोलर सिस्टम लगाने की वो अभी तक ज्यादातर डिस्कॉम के पास थी या विंडर्स के पास थी कंज्यूमर एंड में आता था क्योंकि हम क्या करते थे हम कपैस्टी एक्जिस्टिंग जो हमारी स्कीम थी उसमें हम कपैस्टी जो हमने इंस्टॉल करवानी थी हम स्टेट्स को अलोकेशन करते थे उनको अवंटिद करते थे स्टेट आगे जाकर डिस्कॉम को बोलता था कि आ तो फिर वेंडर को ढूड़ के वेंडर को कपैस्टी दी जाती थी कि आईए आप जाएए अब जरा आप आप कंजूमर ढूड़ जो लगाना चाहते हैं तो कंजूमर का रोल एंड पर आता था कंजूमर के पास पावर नहीं थी चूज करने की क्योंकि वेंडर जाता था तो को उसी से काम कराना पड़ता था हो सकता है कि एक से ज़्यादा वेंडर चला जाए लेकिन उसकी जो आप्शन से बड़ी कम थे अब हमने इस नई योजना में इसको बिलकुल ही विपरीद कर दिया बिलकुल उल्टा कर दिया अब सारी पावर हमने कंजूमर के हाथ में दे सारे वेंडर जितने भी लगाते हैं पूरे देश में उसकी लिस्ट अवेलिबल है आपके एरिया में कौन सा है उसके बारे में आपको पता चल सकता है आप वेंडर को कंपेर कर सकते हैं कंपेर करने के बाद उनसे बात कर सकते हैं अलग लग और उनसे बात करके आप rates ले सकते हैं सबसे quality का देखिए कि कौन सा आपके लिए अच्छा है उसके लिए हम अपने portal पर बताएंगे कि कौन सी module जदा अच्छे है कौन सा inverter जदा अच्छा है अब उन module और inverter के जो हम information देंगी उसको देखते हुए आप vendor से फैसला कर सकते हैं अपने आप install कर सकते हैं बन्यादर आपके लिए install करेगा आप उनसे टैकल लीजिए आप install कर दीजिए install करके हमें डिसकॉम जो power distribution company है वो उसको चेक करेगी वो वहां मीटर लगाएगी और हमें बता देगी portal के द्वारा जैसी portal पे हमारे पास आएगा information के वो लग गया है और उसका inspection हो गया है उसकी जो subsidy जो consumer के लिए है वो सीरा उनके खाते में चली जाएगी तो सारी जो power थी जो भी consumer के पास नहीं थी वो अब इस portal के द्वारे consumer के पास आ गई है तो ये खास विशे इसकी खासियत है इस scheme की तो आप कह रहे हैं कि अगर मैं एक consumer हूँ और मेरे पास already एक meter है जो अभी बिजली का meter है जो चल रहा है जिस पर मैं already units कुछ खर्च कर रहा हूँ obviously वो thermal power से आ रही है मेरे घर में अब मैं उसमें additional ये मतलब आप कर रहे हैं इंग meter लगेगा और ये subsidy सीधे मेरे खाते में आएगी ये एक नया बदला है जो अब ही जो हमारे पास power आती है इन जनरल में बता दू करीबर हमारे पास जितनी भी power आती है क्योंकि हमारे पास दे पास देश्ट renewable energy का होगा लगबग ये बढ़कर बढ़ता रहेगा हमारा जो obligation है ये बढ़कर 40% हो जाएगा कुछ सालों के अंदर लेकिन जो जब यह रूफटॉप सिस्टम लगाएंगे उसके उपर आपका जो existing meter है उसको बदल दिया जाएगा अभी existing meter में क्या होता है आ नहां से बजली आती है आपके घर में जाती है इसके लिए एक बाय डिरेक्शनल दो डिरेक्शन वाला net meter उसको बोलते है net metering वाला जो मीटर होता है वो लग जाता है उसमें जो कुछ बजली तो बाहर से आएगी कुछ बजली जो आपकी surplus है rooftop की वो grid में चली जाती है for example दि दिन में जब कड़ी दूप होगी आप काफी units generate करेंगे सारी तो आप घर में यूज नहीं कर पाएंगे हो सकता है कि यूज कर लें हो सकता है ना कर पाएं जो excess energy होगी दिन में वो grid में चली जाती है उसी meter के द्वारा तो एक हिसाब रहता है आपने कितनी पजली खरी दी औ कर दो फिर आपको खरीदनी पड़दी है पूरे मंद्स के अंड में पूरे महीने के एंद में एक हिसाब आजाएगा आपको फिल के अंदर कि आपने टोटल इतनी खरीदी इतनी बेची डिस्कॉम को net आपका ये आपका बिल है जो आपको पेमेंट करना है तो आप करेंगे सब्सक्राइब जो बिलिंग होती है उसमें हमें बचत हो जाएगी एक तरह से वो बचत के तौर पर हमें दिखाई देगी या फिर कुछ अडिशनल एमाउंट जो आप कहा रहे हैं कि तो इंस्टोलेशन होगा उस इंस्टोलेशन के अधार पर जो जो अपने जैसे की तीन किल वाट के उपर आपने कुछ सबसीडी ताय की है तो वो मेरे खाते में भी आएगी क्या अडिशनल लकाम है सबसीडी जो हमने कहा सबसीडी तो कैपटल एक्सपेंडिशर पर है अगर आपने वन टाइम आप अगर तीन किलो वाट लगाना है करीबं डेड़ लाग का आता है एक लाग पंतालिस जार हमारा अनुवान है इंक्लूडिंग इंवर्टर मैं सब कुछ मिला कर करीबं और इ इंस्टॉल हो गया वो आपके खाते में चली जाएगी तो नेट जो आपका जो बचा पंतालिस हजार और बाइस हजार इस वाट जो आपके जेब में से खर्च हुआ उसके उपनी जेब से भी मलब आपने अकाउंट से आप पेमेंट कर सकते हो बैंक से लोन ले सकते हो और यह क्योंकि जैसे तीन किलो वाट का हमारा जो हिसाब हमने जो अनुमान लगाया है करीबन तीन सो यूनिट अराम से वो पूरे महीने में वो जनरेट कर सकता है तीन सो यूनिट आपने वो जनरेट होगा उस तीन सो यूनिट पर वो आपको मुफ्त बजली के तरह है क्योंक लगाना चाहता है कि मेरी खपत कम होगी मैं उतना ही लगाँगा जितनी मेरी शमता है एक तो पैसे खर्चने की दूसरा मेरे रूफ की कितनी स्पेस है कितनी जगा है उसको देखके लगाँगा नॉर्मली एकसेस कोई कम लगाते हैं मुझे खपना खर्चा कम करना है वो ज्या अगर बेचना है अगर एक्टिसिटी डिस्टिबूशन कंपनी को वो भी होता है पर ज्यादातर में को खपत बचाने में ही इतनी हमारी सेविंग हो जाएगी कि वो मुफ्त के बराबर है अब कौन कौन इलिजबल है क्या गाओं में रहने वाले लोग इसमें अपलाई कर सकते हैं शेहरों में कैसे आप करेंगे सुसाइटी बहुत सारी होती है कहीं कॉमन रूफ होता है कहीं पर किसी इक पास छत नहीं है कैसे इसका फायदा उठाए लोग इसकीम के अंदर कोई भी रेटिरिया नहीं है इसको सकीम का फायदा उठाने के लिए लेकिन जो गुरूप हाउजिंग सुसाइटी है जहां पर कौमन रूफ रहता है वहाँ पर किसी का इंडिविजुल छत नहीं होता है हमने गुरूप हाउजिंग सुसाइटी या रेजिट विल्फेर सुजेशन ताइप का जो फ्लाट्स होते हैं उसमें हमने प्राफदान किया है कि वह भी रूफटॉप सोलर लगा सकते हैं इस योजना के अंतगर लेकिन वह कौमन फसिलिटीज के लिए जो जो एनर्जी जिनरेट होगी वह कौमन फसिलिटीज के लिए इस्पेशली ईवी नहीं कराए अब इस पे आप इतना फोकस क्यों कर रहे हैं क्या वज़य है और क्या जो मॉड्यूल्स इस्तेमाल करेंगे हम वो इंपोर्ट भी किये जाएंगे या ये फिर मेड इन इंडिया रहेंगे आपने पर भारत को बढ़ावा देने के लिए हमारा इस योजना के अं भारत में बने होना चाहिए और हमारा पास इतनी शंता है ऐसा नहीं आपका सवाल होगा कि कि वहाई कि हमार पास इतनी शंता है कर नए वहमारा पर पुरी manufacturing facility अवलेबल है और प्रियाप इस स्कीम के अंदर AY जो हमारी थरूरत है डूसरी बात यह है कि हम स्कीम में चाहते ह है हमने bank loans के साथ पहली बार इस scheme को जोड़ा है अब भी हमने जो हमारे bank से बाद हुई है पब्ली सेक्टर banks हैं वो इसके ओपर साथ प्रतिशत ब्याज पर जो मेरे हिसाब से सबसे कम ब्याज होगा अगर आप कोई normal citizen किसी भी चीज़ के लिए लेना चाहे परसनल लोन के लिए तो साथ परसनल ब्याज पर रूफटॉप सोलर के लिए लोन अविलिबल हो गया है क्या है आप सबसेडाइज कर रहे हैं बैंक्स को या फिर वो अपने से मान गया है नहीं यह जो हमने जो उनसे बात की है वो सबसेडाइज नहीं कर रहे हैं उनकी कॉस्ट कम होती है वो normally margin जादा रखते हैं क्योंकि overall cost को अपने देखने के लिए इस योजना के लिए उन्होंने एक special तै ब्याज तै किया है जो उनका cost को भी meet करेगा लेकिन उस पर margin कम रहेगा उस तरीके से गरा उस तरीके से तो पहली बार यह योजना है जहां पर अगर आपको roof to solar लगाना है आपके लिए लगाने के में असानी है आपके लिए एक loan available है पर कितने किलवर गाना मिलेंगा के लिए गाना चाहता हूँ तो भी loan मिलेंगा लोन जो हमने जो 7 प्रसिशत पर व Dalg चो गाना आप लिए उसके लिए यह लोन तो उसके उपर भी मिलेगा हमने यह भी धह A बैंकों से जो तैय किया है कि मैं अगर बड़ा सिस्टम लगाना चाहूँ पांच किलो वाट लगाना चाहूँ दस किलो वाट लगाना चाहूँ लोन फिर भी आप मुझे देंगे तो उस लोन का भी प्राफधान किया गया है लेकिन उसका बैयाज फोड़ा different होगा उसका जो rate होगा होगा फोड़ा different होगा लेकिन loan फिर भी है पहले scheme में क्या था कि हमने rooftop schurer scheme में हम subsidy तो देते थे लेकिन bank loans का हमने कोई प्राफधार नहीं किया हुआ तो ये फरक है दोनों schemes के यह एक बड़ी रहात है सर अगर मालिजी तीन किरो वाट तक के लिए भी साथ परसंट पर लोन मिल रहा है तो अल्मूस्ट काफी सस्ता हो जाता है। इसको टार्गेट को लेते हुए और यह कम बयाज पर लोन प्रावधान परावधान के लिए यह पूरे गर्वर्मन्ट का पूरा एक होल अफ गर्वर्मन्ट अप्रोच कहें गया तो एक करोड़ तो सर एक कौन्टिटी का अप्रोच हो गया आपने कोई टाइम लाइन रखी है शायद इसको इस टार्गेट को मीट करने के लिए अपनी इंटरनल और इन फैक्ट उसको हमने दो वर्ष के लिए बढ़ाया तो पांच वर्ष का दोजार पाईस था उसको हमने और बढ़ा दिया लेकिन अब अगर आप देखें इस कीम में हमने सिर्फ तीन वर्ष का की समय सीमा रखी है स्कीम के योजना के पॉइंट अफ यू से लेकिन हमारा समय सीमा है क्योंकि स्कीम में प्रावधान करना था लेकिन हमारा हमारा हमारी चेश्टा रहेगी कि जल्दे से जल्दे इसको किया जाए अब सरण अब आप हमने देखा जी 20 में भी ग्रीन ट्राजिशन निक बहुत बड़ा फोकस रहा इसमें इंडिया लीट करता हु जो इतनी बड़े स्केल पर सबसिडाइज करने का कोशिश कर रहा है रूफटॉप सोलर को यह हम यह कह सकते हैं कि दुनिया के सबसे बड़ी योजना हम लोग रोल आउट कर रहा है देखिए अलग अलग तरीके अपनाए गए हैं कई देशों में फीडिन टारिफ का इस्तमाल किया है कईयों ने इस्तमाल किया है क्लस्टर बेस्ट कि बही चलिए एक वेंडर है वो पूरा एक जगा को एक सिटी को या एक गाओं को पूरा कस्बे को पूरा सैचुरेट कर दे आपकी रिस्पॉंसिबिलिटी है कि आप एरिया वाइज आप इसको कर ले तो कईयों ने कि प्राफदान किया है इतने बड़े स्केल पर हो सकता है कम देशों ने किया होगा इसके इलावा जो पर यह भी हम यह नहीं कहते हैं कि सबसीडी अनिवार्य है देखिया ऐसा है कि बड़े-बड़े जो अगर मैं अगर पांच किलोवाट का मेरी पे शमता है मिरे अपनी प तो हमने स्कीम के अंदर एक जो हमने नए चीज ला रहे हैं वो है गिव इट अप कि हम आप से रिक्वेस्ट करेंगे कि अगर आपको अफोर्ड कर सकते हैं तो आप रपसपसडी मत लीजिए आपको हम सहुलियत पूरी देंगे हमारा सिस्टम आप यूज करेंगे हमारे हम उस को के थ्रू अपरूवल जल्दी दिलवाएंगे इंस्टॉलेशन होगा सहुलियत हम पूरी देंगे मतलब आप मिल्र बनने में सहायता करेंगे हम पूरे हर सिटिजन को हम सहायता देने के लिए तयार है यह भी पता चला है सर कि आप पूरा का पूरा गाउं या फिर एक महल ही सोलर के उपर बसाने का प्रयास कर रहे हैं कुछ ऐसे भी योजना है कि सोलर विलिज प्रमोट किया जाए इस स्कीम के ज़री तो इस योजना में जो पहली हमारे पिछली स्कीम थी वो रूफटॉप सिरफ के उपर थी इस बार हमने रूफटॉप को एक और तरीके से यू जिल्डी में से मौडल विलिज बनाया जाएगा इस स्कीम के अंतरगत्श गेट के जितने घर हैं साथ मेरे गाओं को आप बना दीजिए या डियम चूज करेगा सबसे आइडियल स्टेट में आप लोग उसे मदद करेंगे अच्छा लग रहा है सुनने में सर लेकिन यह इंप्लिमेंट कैसे कैसे होगा ग्राउन है तो हम चाहेंगे कि पूरे हमारा जो पुपलेशन है सीटिजन से हैं सब मिलकर इसको लाविश होना चाहिए लेकिन यह एक शुरुआद है यह तो एक सुमौण ऑडल विलिज हैं जो हम प्रोप्थाहित करना चाहते हैं हम स्थाथी गाओं भी इस शोलर विलिज्च को देख कर खुद कहें कि हाँ हमें भी बनना है अगला सवाल था कि बहुत कुछ राज्य शायर ऐसे होंगे जो प्रोएक्टिवली आपके पास आएंगे और कहेंगे कि हमें इसमें पार्टिसिपेट करना है अग्रसिपेशन करना है कुछ लोग शायद पीछे रह जाएंगे जहां पर लगाने के लिए देखिए इसमें डिसकॉम का बहुत बड़ा एहम रोल है हमेशा रहेगा पहले भी था पुराने स्कीम में नए स्कीम में भी रहेगा क्योंकि एंड में तो डिसकॉम ने जाकर पावर डिस्ट्रिबुशन कंपनी ने जाकर उस पर वहां इंस्पेक्शन करन है हमें बताना है कि वो लग गया उसको चेक करना है कि ठीक लगा के नहीं लगा उसके बाद उन्होंने वहां एक मीटर लगाना है नेट मीटर बोलते हैं उसको जो दो डिरेक्शनल मीटर होता है जिसमें आप खरीदते हैं बेचते हैं दोनों आ जाती है मीटर का मीटर भी कि स्टे ls कुछ ज्यादा प्रोएक्टिव होंगे कुछ कम प्रोएक्टिव होंगी लेकिन अगर समια्वाइड हो रा है तो मेरे करें篇 सभी स्टेट्स फर उन वोड babies को लेका अब का बहु का हैं कि जो पीपी भी फोगे या फिर स्टेट्स meant के पीच में आपके बीच में उस tariff court करके उसको दिया जाता है इसमें सिर्फ फरक यह है कि जो बिजली सर्पलस है अगर में पर रूफटॉप सुस्टम मैंने रूफटॉप लगाया है सोला लगाया है जो मैं कंजूम करता हूं वो तो कंजूम कर लिया जो मैं इस सर्पलस हुई मैंने आपको डिसकॉम को दे किस रेट पे उसको सेटल किया जाए इसका एक जरूरी एक मापदंड है जो हम अभी स्टेट्स अलग लग रखते हैं यह स्टेट रिगूलेटर के उपर रहता है नॉर्मली कि क्या रेट उस पे तैह हो इस पर थोड़ा हम चाहते हैं कि स्टेट्स का थोड़ी कनफर्मिटी की थोड़ा सा आजपास रहें कि जएधा उसमें फरक नहीं हो यह हमें काम करना पड़ेगा स्टेट्स के साथ लेकिन हम रूल्स बनाकर बही कर सकते हैं थोड़ा इसको एंकरेज कर सकते हैं तो मिनिस्टिय ऑ पाव़ उसमें एक्तर के निकरिशी अक्ट बनाती है उसको हम कि परियोग करेंगे कि कैसे उसको इस्त्माल कर सेंगे कि अगर आप सोलर को को लेकर के आगे आगे कि दिशा हमें थोड़ा सा बता पाएं कंजूम्र्स केलिए स्कीम है तो आप सीधे इनी से मुखातिव हूं और बतायें कि सोलर को लेकर के आगे आपका क्या सोचना है रेट् एकसेसिबल है एक चीज तो मैं यह कहना चाहूंगा कि सोलर अलड़ी एफोड़िबल है इन फैक्ट अगर आप आजकल के जो हम पावर प्रोजेक्ट करते हैं रिनुबल अनर्जी गए विंड प्रोजेक्ट देख लेजिए यह सोलर प्रोजेक्ट लेजिए सोलर में सबसे कम आता है तो एक तो और आपके बिना जाने हुए भी आप घर में सोलर का इस्तमाल कर रहे हैं क्योंकि जितनी बिजली आप खरीद रहे हैं जो डिसकॉम बिजली खरीदता है उसका एक परसंटेज होता है वो रिनूबल एनर्जी उनको खरीदना पड़ता है तो आपको पता है यह आजकल इस साल जो पिछले साल में 27 परसंट है अगले साल वो 29 परसंट हो जाएगा और उसके और 2030 तक यह 43 प्रतिशत हो जाएगा इसका मतलब कि जितनी में बिजली डिसकॉम खरीदेगी 43 प्रतिशत उसका रिनूबल एनर्जी होना पड़ेगा उसमें सोलर भी है वि मैं दर्शानी की कोशिश करूँ आप अपने घर में बिजली बना रहे हैं आप अपने घर में ऐसी बिजली बना रहे हैं जो आप जो आप पांचा साल में उसका ब्रेक इवन हो जाता है 25 साल तक यह प्लांट चलता है तो जब आपका ब्रेक इवन हो गया आपका आपने पै हर वेक्ति को जिसका पास रूफ है जिसके पास चछत है लगाना चाहिए हर घर पर हर चछत पे सोलर होना चाहिए अब फाइनले साथ आपको लगता है कि जो आपने सोलर के लिए लक्षताय किया है उत्पादन का उसमें हर कोई कांट्रिबूट करेगा इस स्कीम के जरिए और हर तरीके से पाटिसिपेट कर सकते हैं एक तो आप लगा सकते हैं अगर लगा नहीं रहे तो इसको कम्मुनिकेशन आप कर सकते हैं आप लोगों के इसके बारे में बता सकते हैं आप डिकार्बनाजेशन एफ़र्ट में जो अपना जो कार्बन हम जनरेट करते हैं हम कहते है कि अपना कार्बन फुट्प्रिंट कम करें इस से आप कम कर सकते हैं दूसरों को आप प्रोटसाइट कर सकते हैं तो मेरे ख्याल ये योजना ही नहीं ये पूरा एक कैमपेन है पूरा एक मिशन मूड है हमारा कि भारत को हमारा जो लक्ष है 2030 तक पचास प्रतिशत हम एलेक्रि बहुत बहुत धन्यवाद अल्ला सब वक्त निकालने के रहे और बहुत शुप कामना है आपको इतना महत्वा कांग्षी योजना मिशन मोड में आप लेकर के चलने हैं मुझे अमीद है कि जरूर सफल होगी और एक करोड का लक्ष आप जल्दी ही प्राप्त कर पाएंगे जिसका आपने टार्गेटर का है बहुत बहुत धन्यवाद फिलाल इस खास कारकर में सर्फ इतना ही लेकिन कोशिश कीजिए कि आप इस योजना के बारे में और ज्यादा समझे आप ऑनलाइन पोर्टल पे जाए मिनिस्ट्री के और वहाँ पर खुद आवेदन कीजिए झाल झाल